आप सभी को नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो देखिए, इस नए साल को नए मिठास के साथ ही हमें स्वागत करना चाहिए। और देखिए मौसम भी कितना बढ़िया है, कितना ठंडा हो रहा है और कोहरा इतना ज़्यादा है कि अभी 10 बज रहे हैं लेकिन कोहरा छटने का नाम ही नहीं ले रहा। तो चलिए कुछ मीठा बना लेते हैं, नए साल का स्वागत करते हैं मीठे के साथ। और जो ट्रेडिशनल तरीके से ही बनाऊंगी आज मैं, बिल्कुल gajar ka halwa, बिल्कुल सिंपल रेसिपी है जिसे कि आप इजीली बना सकते हैं। तो देखिए 4 किलो गाजर को हमने बिल्कुल बारीक ग्रेट कर लिया और साथ ही मैंने आधा किलो खोआ भी बना के रख लिया था पहले ही। और गैस के ऊपर कढ़ाई को भी गर्म करने के लिए रख दिया है। और साथ ही मैंने 4 दिन की मलाई को कढ़ाई में डाल के रख दिया कुक करने के लिए, उसे हम आगे यूज़ करेंगे इसमें। और देखिए कढ़ाई के अंदर हम सारी ग्रेट करी हुई गाजर को इसके अंदर ऐड कर देंगे। आधी गाजर को तो मैंने ऐसे ही डाल दिया था और आधी गाजर का थोड़ा सा हमने इसका पानी निकाल दिया था। काफ़ी सारा gajar ka halwa होता है तो गाजर कुक करते हैं तो काफ़ी सारा पानी छोड़ते थे, इसलिए मैंने थोड़ा सा पानी इसमें से निकाल दिया था। तो देखिए अब हम इसको अच्छे से ढक के रख देंगे मीडियम फ्लेम पर, जिससे कि गाजर अच्छे से कुक हो जाए। तो 10 से 15 मिनट लग जाएंगे इसको अच्छे से कुक होने में। जब ये कुक हो जाएगा तब हम इसके अंदर ये हमने जो मलाई गर्म करने के लिए रखी है ना 4 दिन की, तो इस मलाई को इसके अंदर ऐड करेंगे। और जब इसका घी भी निकल जाएगा थोड़ा थोड़ा तब हम इसके अंदर ऐड करेंगे, क्योंकि क्या होता है हम ऐसे ही मलाई को डाल देते हैं ना तो खोआ जब भी हम हलवे को गर्म करते हैं तो वो घी छोड़ता है, तो वो चीज़ नहीं होगी। आप एक बार इस तरीके से बनाइए, हलवा बहुत ही टेस्टी बनेगा। तो देखिए गाजर तो कुक हो रही थी, लेकिन गाजर में अभी तक हमने दूध नहीं डाला था, इसलिए हम इसमें 1 लीटर के करीब मैंने इसके अंदर दूध डाल दिया है, क्योंकि दूध के साथ ही जब गाजर कुक होती है ना तो हलवे का टेस्ट ज़्यादा अच्छा आता है। तो अब इस दूध को हम इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस की फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है। तो ये हमने गाजर जो ली है ना, ये 4 किलो गाजर है, तो हमने इसके अंदर 1 लीटर दूध डाल दिया। और खोआ भी मैंने पहले ही बना के रखा हुआ, आधा किलो के करीब खोआ है वो। और इसको अब हम ढक के रख देंगे अच्छे से। और अब देखिए इधर जो हमने घी मलाई गरम करने के लिए रखी थी उसका भी घी सेपरेट हो चुका है और खोआ भी उसमें अच्छा दाना दाना दिख रहा है। तो इस समय हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है, क्योंकि अगर ये बहुत ज़्यादा कुक हो जाएगा तो इसका खोआ जो है ना, मावा जो दिख रहा है वो जल जाएगा, तो टेस्ट ख़राब हो जाएगा। इसकी गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे। और इधर देखिए गाजर भी अच्छे से कुक हो रही है। अब इसको हम ढक के नहीं पकाएंगे, खोल के ही पकाएंगे, क्योंकि इसका हम पानी जो इसके अंदर दूध डाला था और गाजर ने जो अपना पानी छोड़ा है ना, उसको भी हमें इसमें से जलाना है। और काफ़ी अच्छे से हम इसे कुक करेंगे, क्योंकि अब हमें ध्यान रखना है गाजर को अलट पलट भी हमें करनी है इसमें। तो देखिए इस तरीके से अब हमने इसकी गैस की फ्लेम को थोड़ा हाई कर दिया है, मतलब आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा करते रहिए। और इसका जो इसमें जो पानी पानी दिख रहा है, दूध दूध दिख रहा है, उसको अच्छे से हमें जलाना है और इसको अच्छे से रिड्यूस कर देंगे। उससे क्या कि हलवा बहुत अच्छा हो जाएगा, एकदम ड्राई हो जाएगा। और क्योंकि अभी हमने इसमें शक्कर नहीं डाली और शक्कर भी डालेंगे वो भी अपना पानी छोड़ेगी, इसलिए हमें हाई फ्लेम पे करते हुए कंटिन्यू हाथ चलाते रहेंगे और इसके ऊपर दूध और इसको अच्छे से कुक कर लेंगे। तो देखिए काफ़ी देर हो गई थी तो मैं बीच बीच में हाथ भी चलाते रही थी और इसको अच्छे से इसका काफ़ी पानी भी रिड्यूस हो चुका था। तो मैंने इसके अंदर आधा किलो के करीब हमने शक्कर डाल दी। गाजर ऑलरेडी बहुत मीठी थी इसलिए आधा किलो हमने शक्कर डाल दी। 4 किलो गाजर ली थी और आधा किलो हमने शक्कर डाल दी है इसके अंदर। और इसका शक्कर को अब इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसको फिर से हम इसको अच्छे से कुक करेंगे मीडियम फ्लेम पे ही। थोड़ा टाइम लगता है कुक होने में क्योंकि हलवा ज़्यादा है और तो थोड़ा टाइम तो लगता ही है हलवा वगैरह बनाते हैं, कुछ भी मीठी चीज़ बनाते हैं। तो इसको 15 मिनट के लिए इस तरीके से हाई फ्लेम पे अलट पलट करते रहेंगे और उतनी ही देर में इसमें से काफ़ी इसका पानी रिड्यूस हो जाएगा, अच्छे से जल जाएगा पानी। अब देखिए मैंने इसके अंदर आधा किलो खोआ जो हमने घर में ही बनाया था ये वही खोआ मैंने इसके अंदर डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी आपको ये जमा हुआ खोआ लग रहा है लेकिन ये भी जैसे ही इसमें गर्म हो जाएगा ना अपने आप इसमें मिक्स हो जाएगा। देखिए हो गया ना, क्योंकि जब वो फ्रिज का रखा हुआ था ना इसलिए। तो देखिए अब इसमें जो मावा निकाला था ना उस मावे को भी हम उसके अंदर ही डाल देंगे हलवे के अंदर, वो भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो जाएगा। और जो इस मावे के अंदर घी है ना वो भी इसी के अंदर मिक्स हो जाएगा। इसलिए हमें बहुत ज़्यादा अलग से घी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि जो घी इस मलाई में से निकला है ना वही घी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और डायरेक्ट मलाई ऐड कर देते हैं ना तो उससे ज़्यादा टेस्ट अच्छा नहीं आता। अगर इस तरीके से आप बनाओगे ना तो हलवे का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो देखिए इस तरीके से हम इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर देंगे। और अब हम देखिए कढ़ाई में जो घी बचा है वो जम गया था, इसको भी हम गरम करके इसी हलवे के अंदर मिक्स कर देंगे। देखिए काफ़ी सर ये ठंडक, इस समय मौसम बहुत ठंडा है ना, मैंने आपको दिखाया ये स्टार्टिंग में कितनी ठंड हो रही है, कोहरा कितना ज़्यादा है। तो इसलिए हम इसको गर्म करेंगे पहले गैस पे रख के और फिर उसके बाद हम इसको हलवे में मिक्स करेंगे। तो देखिए अब मैं इसको हलवे में मिक्स कर देती हूँ। देखिए हलवे में से मैंने सारे पानी को जला दिया है, इसमें से दूध पानी काफ़ी ड्राई हो चुका है हलवा, और तभी मैंने इसके अंदर इस घी को डाल दिया है इसके अंदर। जब हलवा अच्छे से कुक हो जाएगा तभी हमें इसके अंदर घी डालना है, उससे पहले नहीं डालेंगे हम, वरना घी और सब कुछ डालेंगे तो बहुत ज़्यादा देर तक हमें इसे कुक करना पड़ेगा। तो देखिए अब हलवे में से काफ़ी सारा पानी भी रिड्यूस हो चुका है। अब हमने इसमें घी डाल दिया और हलवे में बहुत अच्छी सी चमक भी आ जाएगी और खुशबू भी आएगी। और अब हम इसका जो पानी एक्स्ट्रा जो बचा है ना उसको भी घी डाल देते हो, उसके बाद रिड्यूस करते हैं तो हलवा तली में लगता भी नहीं और हलवा बहुत अच्छा बनता है। तो देखिए अभी हलवा काफ़ी थोड़ा सा इसमें पानी पानी हो रहा है, तो अब इसको कंटिन्यू हाथ चलाते हुए इसको अलट पलट करते हुए इसको कुक करेंगे। और ध्यान रखिए हलवा जब भी बनाइए, कढ़ाई जब भी कोई भी लीजिए तो थोड़ा उसकी तली मोटी होनी चाहिए। जब मोटी तली की कढ़ाई होती है ना तो हलवा बिल्कुल भी नीचे नहीं लगता। तो देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ कि अब इसमें से पानी पूरा जल चुका है। देखिए मैंने झांपे में लेके ऊपर किया तो पानी नहीं टपका, तो मतलब इसमें सारा पानी इसमें से जल चुका है काफ़ी अच्छे से। फिर भी अगर आपको लगता है ऐसा इसमें है तो आप अलट पलट करते हुए इसको इस तरीके से इसका पानी रिड्यूस कर सकते हैं। और इसका स्वाद और फ्लेवर बढ़ाने के लिए 1 टेबल स्पून भर के हमने इलायची पाउडर डाल दिया और हमने थोड़े से 250 ग्राम के करीब हमने काजू को क्रश कर लिया, वो हमने इसमें ऐड कर दिए। तो देखिए इस तरीके से गाजर का हलवा बनके तैयार हो जाएगा। बहुत ही बढ़िया हलवा बना है, आप भी एक बार इस तरीके से बना के देखिए, हलवा जल्दी बनेगा और बहुत टेस्टी बनेगा। तो देखिए मैं इसमें थोड़ा सा घी और ऐड कर देती हूँ। जो अभी तो हमने मलाई वाला ही घी डाला था, थोड़ा सा और ऊपर से घी डाल देंगे तो हलवे में और अच्छी चमक आएगी और खुशबू भी बहुत अच्छी आएगी।
तो देखिए नए साल के स्वागत के लिए हमने तो gajar ka halwa मैंने तो घर पे बना लिया, लेकिन आप भी अपने घर पे इसी तरीके से हलवा बना के देखिए, आपको भी ये हलवे की रेसिपी बहुत पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलना और सब्सक्राइब के साथ साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, जिससे मेरे आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो आप इस वीडियो को अपनी फैमिली फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर करना। ओके बाय, thank you. फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Happy new year.